हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बिहार करंट अफेयर्स से रिलेटेड या बिहार से जुड़े हुए कुछ कुछ पर्सनैलिटी के बारे में डिस्कस करेंगे या कुछ लोकेशन के बारे में, कुछ झील वगैरह के डिस्कस करेंगे दोस्तों, जो हाल फिलहाल में चर्चा में था और उससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आपके bpsc के एग्जाम में पूछा जा सकता है। क्योंकि दोस्तों जो ट्रेंड रहा है पिछले साल के क्वेश्चन का ट्रेंड देखते हुए हमने एक सारा चीज़ें यहाँ पर लाया है। पहले भी बहुत सारा चीज़ें जो भी चीज़ें मतलब करंट में रहता था, चर्चा में रहता था, उससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर है कि पूछा जाता था। उसी से रिलेटेड दोस्तों आज हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करेंगे। कुछ क्वेश्चन मुश्किल से चार पाँच क्वेश्चन है, जरूर आप इसको देख लें। मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ से तीन से चार क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये सारा चीज़ें बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता है। जैसे पहला एक चीज़ देखते हैं दोस्तों, ये है राजलक्ष्मी। यह है राजलक्ष्मी दोस्तों, क्रिकेट की प्लेयर, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे आपको ऋतिक आनंद वाला पता होगा दोस्तों, ऋतिक आनंद ने ब्राजील में जो डेफ ओलंपिक हुआ था उसमें उन्होंने बैडमिंटन में गोल्ड मेडल जीता था। उससे रिलेटेड क्वेश्चन यदि आपने प्रीवियस ईयर का bpsc दिया होगा तो आपको पता होगा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था। तो मतलब खेल खिलाड़ी से रिलेटेड क्वेश्चन तो रहता ही है। उसी प्रकार से ये राजलक्ष्मी दोस्तों बहुत ज़्यादा चर्चा में रही है, क्योंकि इनका जो चयन हुआ है क्रिकेट के टी ट्वेंटी में सीनियर लेवल, सीनियर महिला जो क्रिकेट ट्वेंटी दोस्तों उसमें इनका चयन हुआ है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकता है। देखिए इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में बिहार की राजलक्ष्मी का चयन सीनियर महिला क्रिकेट टी ट्वेंटी के लिए हुआ है, वे बिहार के किस जिले से संबंधित है? ऋतिक आनंद से भी यही क्वेश्चन आया था कि वो बिहार के किस जिले से संबंधित है, तो ऋतिक आनंद तो वैशाली से थे और यहाँ राजलक्ष्मी के बारे में दोस्तों तो देखिए सुपौल जिले, याद रखिएगा सुपौल जिले से संबंधित है राजलक्ष्मी। सुपौल, सुपौल जिले के सरायगढ़ भपटियाही प्रखंड के सरायगढ़ गांव निवासी राजलक्ष्मी जी को, राजलक्ष्मी जो कि एक महिला क्रिकेटर है, उन्हें बिहार महिला क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया गया है। राजलक्ष्मी बीसीसीआई के अंडर 19 टीम के प्लेयर भी रह चुकी है, मतलब बीसीसीआई की अंडर 19 के प्लेयर रह चुकी है। और हाल ही में जो सबसे बड़ा कीर्तिमान इन्होंने स्थापित किया है कि क्रिकेट का जो सीनियर महिला क्रिकेट का टी ट्वेंटी होता है दोस्तों, टी ट्वेंटी में इनका चयन हुआ है, इसलिए ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा चर्चा में रही थी, तो जरूर इसको ध्यान रखिएगा। देखिए इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। जिस राजलक्ष्मी को, जिस राजलक्ष्मी को खेलने के लिए किया गया था प्रताड़ित, कभी हो सकता है कि इस पर शोषण क्या होगा, प्रताड़ित क्या होगा होगा, तो वही बाद में बनी बिहार महिला क्रिकेट टीम की कप्तान। अभी फिलहाल ये बिहार महिला क्रिकेट की कप्तान है। जो ज़्यादा जा, जानकारी की चीज़ है दोस्तों की ये सुपौल जिला की है और महिला क्रिकेट टी ट्वेंटी में इनका, सीनियर महिला क्रिकेट टी ट्वेंटी में इनका चयन हुआ है। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं दोस्तों, ये है आपका हरिहर सैनी। देखिए इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है, इसे हा-, पटना में हाल ही में हाफ मैराथन हुआ था दोस्तों, तो यहाँ से जो क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में संपन्न हुए बिहार हाफ मैराथन दौड़ में, जो बिहार हाफ मैराथन दौड़ में हुआ था दोस्तों, उसमें पैंसठ वर्ष की उम्र में कौन से व्यक्ति प्रथम स्थान पर आए थे? देखिए यह है हरिहर सैनी, इनका उम्र पैंसठ वर्ष है दोस्तों, यही प्रथम स्थान पर आए थे। जो हाफ मैराथन हुआ था जिसमें आप देखे होंगे हिमा दास भी आई हुई थी दोस्तों, अंजू बॉबी जॉर्ज जो ओलंपियन प्लेयर है वो सब आई थी। तो हाफ मैराथन में जो फर्स्ट रैंक पे आए हैं, फर्स्ट पोजीशन पे, ये है हरिहर सहनी। हरिहर सहनी जी फर्स्ट स्थान पर है, पैंसठ वर्ष का उम्र है इनका। ओके, हाफ मैराथन हुआ तो उनमें इनमें आ, इनका नाम आया था। देखिए उम्र पैंसठ की और हौसला पच्चीस का, बिहार हाफ मैराथन में प्रथम, जो बिहार का हाफ मैराथन हुआ था उसमें प्रथम स्थान आए थे और पूरे देश में पाया चौथा स्थान। कौन? तो हरिहर सहनी का नाम जरूर याद रखिएगा दोस्तों। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्योंकि ये हाल फिलहाल में बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था, आपने देखा भी होगा। हरिहर सहनी पैंसठ वर्ष की उम्र में ओलंपिक के मैराथन दौर में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना चाहते हैं। मतलब हौसले ने उड़ान भरी है तो वह रुकने का नाम नहीं ले रही है। ऐसे में हरिहर ने यह भी बता दिया कि हौसला बुलंद हो तो उम्र किसी काम में बाधा नहीं हो सकता है। एक जुनूनी आदमी जो पैंसठ वर्ष की उम्र में भी 25 साल का हौसला रखता है, एक ऐसा धावक जिसने इस उम्र में भी बिहार में पहला और पूरे देश में के दौर में चौथा स्थान हासिल किया है। एक ऐसा आदमी जो इस उम्र में भी ओलंपिक जैसे टूर्नामेंट में जाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना चाहता है। दरअसल एक उम्र के बाद लोगों के शरीर धीरे धीरे आराम पसंद हो जाता है। ऐसे लोगों के लिए पटना के समीप बघा के रहने वाले हरिहर सैनी, देखिए पटना के समीप के हैं, मतलब पटना के ही रहने वाले हैं हरिहर सैनी, मतलब किसी प्रेरणा से कम नहीं है। जरूर इनका नाम ध्यान रखिएगा दोस्तों। पटना हाफ मैराथन में पैंसठ वर्ष की उम्र में किसने प्रथम स्थान हासिल किया है तो ये आपका हरिहर सहनी है। ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। झील से प्रत्येक साल आप देखते होंगे कांवर झील से जो बेगूसराय है वहाँ से तो क्वेश्चन रहता ही है दोस्तों, लेकिन हाल फिलहाल में एक और झील जिसका नाम है अमावान झील, ये चर्चा में रहता है। यहाँ से क्या क्वेश्चन बन सकता है तो हम बताते हैं। देखिए बिहार के किस जिले के अमवामन झील, जो अमवामन झील है दोस्तों, तो बिहार के किस जिले के अमवामन झील के बाहर में, अमवामन झील में वाटर स्पोर्ट्स, एक तो इसमें क्या हुआ है वाटर स्पोर्ट्स स्टार्ट हुआ है और पैरासेलिंग दोस्तों, वाटर स्पोर्ट्स और पैरासेलिंग इसमें स्टार्ट हुआ है कि सुविधा पर्यटन विभाग की ओर से शुरू किया गया है, जो हमारा टूरिज्म डिपार्टमेंट है उसके द्वारा शुरू किया गया है। तो पूछ सकता है कि ये किस जिला में है, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, मोतिहारी, शिवहर, बेगूसराय, किसी में पूछ सकता है दोस्तों। ओके, तो देखिए अमावन झील बिहार की पहली पैरासेलिंग सुविधा के लिए तैयार है। नाम है अमावामन झील। अमावामन झील बिहार की पहली पैरासेलिंग सुविधा के लिए ये तैयार है और ये है आपका पश्चिमी चंपारण दोस्तों, बेतिया पश्चिमी चंपारण में है। अधिकारियों ने कहा है कि बिहार में पहली बार पश्चिमी चंपारण जिला रविवार को अपने सफल प्रशिक्षण के बाद परीक्षण के लिए राष्ट्रीय राजमार्ग के साथ अमावामन झील में पैरासेलिंग और अन्य साप्ताहिक जल क्रिया शुरू करने के लिए, मतलब वाटर स्पोर्ट्स और पैरासेलिंग शुरू करने के लिए तैयार है। तो याद रखिएगा पश्चिमी चंपारण का है ये दोस्तों। अधिकारियों ने कहा कि बिहार में पहली बार पश्चिम चंपारण जिला रविवार को अपने सफल परीक्षण के बाद राष्ट्रीय राजमार्ग के साथ अमावामन झील में पैरासेलिंग और अन्य सहायक जल क्रीड़ा शुरू करने के लिए तैयार है। ऑल राइट, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे रिलेटेड देखिए एक हमारा फोटो भी है दोस्तों, ये है आपका अमावामन झील, अमावामन झील पश्चिमी चंपारण बेतिया, याद रखिएगा। यूजुअली कंफ्यूजन हो जाता है पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण, तो बेतिया याद रखिए, बेतिया पश्चिमी चंपारण में है और पूर्वी चंपारण से तो जब मन में हमेशा आता है कि वो कहाँ है, तो आपका मोतिहारी में है। तो ये चीज़ जो है बेतिया दोस्तों पश्चिमी चंपारण में अमावामन झील। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि देखिए ये भी इंटरनेशनल न्यूज़ से रिलेटेड है, बिहार के पर्सनैलिटी है, इसलिए ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ से क्या क्वेश्चन बन सकता है कि बिहार के किस फिल्म डायरेक्टर को पेरिस में, पेरिस में जो हुआ था Cannes film, San Sebastian international film festival के मौके पर बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड, देखिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड है बिहार का फिल्म डायरेक्टर दोस्तों, बेस्ट डायरेक्टर के अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ओके, तो यहाँ देखिए पेरिस में आयोजित फेस्टिवल में सौरभ को, पार्थ सौरभ इनका पूरा नाम है, पार्थ सौरभ को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है। हनुमाननगर प्रखंड के पंचोभ निवासी, हनुमाननगर प्रखंड के पंचोभ निवासी चर्चित डायरेक्टर सौरभ चौधरी के पुत्र, सौरभ चौधरी के पुत्र है फिल्म डायरेक्टर पार्थ सौरभ को पेरिस में सान सेबेस्टियन, देखिए वहाँ पर एक आयोजन हुआ था, मतलब San Sebastian international film festival के मौके पर बेस्ट डायरेक्टर के अवार्ड से सम्मानित किया गया। उन्हें यह अवार्ड पोखर के दून पार, पोखर के दुनू पार, मिथिला का भाषा है दोस्तों, पोखर के दुनू पार के लिए दिया गया। इस फिल्म में लॉकडाउन के अंदर मिथिला के मजदूरों की समस्याओं को दर्शाया गया है। इस फिल्म का अधिकतर दृश्य सीपीआई पार्टी कार्यालय लालबाग में और विभिन्न क्षेत्रों पर शूट किया गया था। इस फिल्म के निर्देशक व निर्माता दोनों ही पार्थ सौरभ हैं। पेरिस में 25 सितंबर को इस फिल्म का प्रदर्शन किया गया था। इस सम्मान के लिए मिथिला के पार्थ सौरभ को बॉलीवुड, हॉलीवुड के कलाकार सहित जिला के कई सामाजिक और राजनीतिक व्यक्तियों को ने शुभकामना दी। तो याद रखिएगा इस फिल्म का नाम है पोखर के दोनों पार, मिथिला से रिलेटेड है, पार्थ सौरभ हैं। इनको जो San Sebastian film international film festival हुआ था वहाँ पर बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया। All right, very very important है दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है केसरिया स्तूप, ये बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था केसरिया स्तूप। ये पूछ सकता है कि बिहार के किस जिले में है, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, रोहतास, कैमूर, औरंगाबाद, भोजपुर, बक्सर, किसी भी जिला का नाम दे देगा आपको पता होना चाहिए। तो देखिए इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा केसरिया स्तूप बिहार के किस जिले में स्थित है, तो यह है आपका पूर्वी चंपारण। केसरिया स्तूप दोस्तों ये आपका पूर्वी चंपारण जो है ईस्ट चंपारण मोतिहारी के आसपास है। देखिए केसरिया स्तूप और यहाँ विश्व के अलग अलग कंट्रीज लोग बौद्ध स्तूप को देखने के लिए आते हैं। तो भगवान बुद्ध जब महापरिनिर्वाण ग्रहण करने कुशीनगर जा रहे थे तब वह एक दिन के लिए केसरिया में ठहरे थे। यहाँ वहाँ पर केसरिया में ठहरे थे। जिस स्थान पर वह ठहरे थे उसी जगह पर कुछ समय बाद सम्राट अशोक ने अस्मरण के रूप में स्तूप का निर्माण कराया। सम्राट अशोक ने बहुत सारे स्तूप का निर्माण करवाया था। इसे विश्व का सबसे बड़ा स्तूप माना जाता है, दुनिया का सबसे बड़ा स्तूप माना जाता है दोस्तों केसरिया स्तूप। वर्तमान में यह स्तूप 1400 फीट के क्षेत्र में फैला हुआ है और इसकी ऊंचाई 104 फीट है। अलेक्जेंडर कनिंघम के अनुसार मूल स्तूप 70 फीट का था। यह बिहार के यह बिहार के चंपारण जिला में केसरिया नामक स्थान पर स्थित है। चंपारण मतलब पूर्वी चंपारण, याद रखिएगा पूर्वी चंपारण। मैक्सिमम कंफ्यूजन यही होता है पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण में। तो केसरिया स्तूप आपका पूर्वी चंपारण है। अमावामन झील अभी हम देखे थे जहाँ पर पैरासेलिंग और वाटर स्पोर्ट्स शुरू हुआ है, वो आपका पश्चिमी चंपारण में है। ऑल राइट, तो ये कुछ क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है।
और ये देखिए दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट है, मुकेश कुमार का टीम इंडिया में चयन। इससे पहले आपने ईशान किशन का नाम सुना था जो बिहार से हैं, उनका इंडियन टीम में खेल रहे हैं। और मुकेश कुमार लास्ट ईयर इनको आईपीएल के लिए भी चुना गया था, पंद्रह टीम जो टीम में जो पंद्रह मेंबर का सदस्य होता है उसमें ये थे, लेकिन इनको खेलने का मौका नहीं मिला था। लेकिन इस बार टीम इंडिया में इनका चयन हो गया है। याद रखिएगा, मुकेश कुमार पटना के ईशान के बाद बिहार का एक और बेटा इंडियन क्रिकेट टीम में ज़बरदस्त जश्न, मतलब आ, वही मुकेश कुमार को इसमें शामिल किया गया है इंडियन क्रिकेट टीम में। ऑल राइट, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों, हमको जो लगा जो बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था इन दिनों, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। देखिए इससे क्या क्वेश्चन पूछ सकता है को, तो पश्चिम बंगाल की ओर से खेलने वाले गोपालगंज के मुकेश कुमार, पश्चिम बंगाल से खेलते थे ये, गोपालगंज के हैं। मुकेश कुमार का जिला आपसे पूछा जा सकता है, तो ये गोपालगंज के हैं। का चयन दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ आगामी वनडे सीरीज के लिए किया गया है। जो नेक्स्ट वनडे सीरीज होगा उसके लिए इनका चयन किया गया है। भारतीय टीम में पटना के ईशान किशन भी हैं। इससे ऐसा पहली बार होगा जब बिहार के दो क्रिकेटर एक साथ टीम इंडिया में खेलेंगे। बाएं हाथ के तेज गेंदबाज ये गेंदबाज हैं। मुकेश ने शनिवार को ईरानी ट्रॉफी में शेष भारत की ओर से खेलते हुए सौराष्ट्र के खिलाफ बेहतरीन स्विंग गेंदबाजी का प्रदर्शन कर चार विकेट चटकाए थे। इनका नाम उन्हें छह अक्टूबर से शुरू होने वाली तीन वनडे सीरीज में चयन के तौर पर मिला। मुकेश को पिछले माह न्यूजीलैंड के खिलाफ भारत ए टीम में पहली बार मौका मिला था, जिसमें उन्होंने पदार्पण करते हुए चार दिवसीय क्रिकेट मैच में टेस्ट मैच में पाँच विकेट लिए और पूरी सीरीज में सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज बनकर टीम इंडिया के चयनकर्ता को प्रभावित किया था। तो बिहार के एक और खिलाड़ी का टीम इंडिया में चयन ईशान के साथ मुकेश। मुकेश का आपसे डिस्ट्रिक्ट पूछ सकता है तो आपका यह है गोपालगंज। हरिहर सनी के बारे में हमने दोस्तों अच्छे से डिस्कस किया, तो ये जरूर याद रखिएगा। यहाँ से दोस्तों मुश्किल से आपका दस मिनट का वीडियो है और पाँच से छः क्वेश्चन मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। हरिहर सनी के बारे में जो पटना हाफ मैराथन हुआ था, एक अगर हम सब चीज़ को कंपाइल कर देते हैं, सारांश में देख लीजिए कि पटना में जो हाफ मैराथन हुआ था उसमें पैंसठ वर्ष की उम्र में उम्र में इन्होंने प्रथम स्थान हासिल किया। मुकेश कुमार ये आपके गोपालगंज के हैं, पटना टीम सॉरी इनका इंटरनेशनल टीम में भारतीय इंडियन क्रिकेट में ईशान किशन के बाद बिहार से दूसरा व्यक्ति जो जिनका चयन हुआ है। ऑल राइट, और ये राजलक्ष्मी के बारे में हमने बता दिया था दोस्तों, ये भी सुपौल जिले के सरायगढ़ से हैं और इनका भी जो टी ट्वेंटी महिला क्रिकेट टी ट्वेंटी टीम में इनका चयन हुआ है। ऑल राइट, हरिहर सनी के बारे में हमने पढ़ दिए हैं। और अमावामन झील बिहार की पहली पैरासेलिंग सुविधा के लिए तैयार है, ये कहाँ है तो आपका दोस्तों ये पश्चिमी चंपारण है। अमावामन झील पश्चिमी चंपारण में है, जहाँ पर पैरासेलिंग वाटर स्पोर्ट्स का आयोजन किया जाएगा। और पेरिस में जो San film San Sebastian international film festival हुआ था उसमें बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसको मिला तो पार्थ सौरभ। पार्थ सौरभ मिथिला से बिलोंग करते हैं, इनका फिल्म का नाम था पोखर के दुन्नू पार, इसके लिए इनको बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला था। और केसरिया स्तूप कहाँ है तो केसरिया स्तूप आपके बिहार के पूर्वी चंपारण में है, विश्व का सबसे बड़ा स्तूप है। जब महा भगवान महा बौद्ध जो है भगवान महात्मा बुद्ध निर्वाण की तरफ जा रहे थे या निर्वाण का समय उनका आ रहा था तो यहाँ पर एक दिन वो ठहरे थे, सम्राट अशोक ने यहाँ पर एक बड़ा स्तूप बनवाया था। ऑल राइट, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जरूर इसको एक बार देख लीजिए और कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। प्लीज़ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।